Hello, good afternoon student, myself, Khushbusha. Last time, आपड़े Engineering Mechanics subject मा, chapter no. 4, Centroid and Centroid of Gravity मा. आपड़े 1-Dimensional Figure, 2-Dimensional Figure and 3-Dimensional Figures निवाद करिया दी. कि जिमां आपड़े 1st 2-Dimensional Figures एना Equations और एना Example जोया आता. देन आपड़े 3-Dimensional Figures ना Equation और एना Example जोया आता. ओके, student, तो नाव आपड़े 1-Dimensional Figures ना फरिती एक वार Equation जोशू और पचे एना Example जोशू. ओके, तो त्यार आपड़े Start करिये छे 1-Dimensional Figures ना Equation. 1-Dimensional Figures एमां फर्स्ट जियोमेट्रिकल शेप मां छे Straight Wire AB. ओके, AB वायर तमने देखाई छे, अने एनी Length आपएली छे L, वच्चे छे साइन्ट रोट G, एमां Length छे L, X बार नू Equation थाई छे L by 2, अने Y बार नू Equation थाई छे L by 2. क्लियर? आपड़े 2-Dimensional Figures मां एरिया निवाद करता था, 3-Dimensional Figures मां आपड़े Volume निवाद करता था, एवी जरीते 1-Dimensional Figures मां सु आवसे Length हावसे, ओके? तो First Street Wire AB मां एनि Length L छे, तो एनो X बार पन L by 2 थाषे, अने Y बार पन L by 2 थाषे, क्लियर? तो जहारे आपड़े आपने आवी कोई Street Line ये लिए कि Street Wire आपे लोचे, तो एमां Length X बार आनि Y बार मां आ एक्वेशन नू यूज करवानों चा आपड़े Example मां, क्लियर? ये लिए कि येना परिक जेतली, एनी लंबाई केटी मरसे येना परिक जेतली, क्लियर? तो Geometric और Ship मां तम्हें फिगर मां जोई शको चो कि रिंग आपे ली थे, वायर नी राउंड रिंग आपेली छे, सेंट्रोइड वच्चे G छे, X सक्सिस और Y अक्सिस नू सेंटर छे त्या G आपेलू छे, नीचे x बार बतावेलो छे औने right side y बार बतावेलो छे clear एटले के x बार केटलो थसे औने y बार केटलो थसे अवे length थसे 2 pi r में वाद करी परिग प्रमाणे clear x बार नो equation चे या r एटले के इनी radius जेतलू wire ring नो diameter जेतलो आपे लोचे एप्रमाणे इनी जेतली radius थसे ए थसे x बार और ये y बार पन थसे r एटले के radius clear तो wire ring नी length 2 pi r x बार r and y बार पन r चलो अवे थाड़ equation चोईए थाड़ geometrical shape चे semi circular wire a b semi circular अपने second वाद करी wire ring नी हवे चे semi circular wire a b okay तो एमा सर्कल बतावे लूचे semi circle एनू जे diameter चे a b a b line जे चे ये total diameter बतावे चे okay तो एनी radius पनापने मड़ी जसे x बार बतावे लोचे a थसे radius जेतलो और y बार बतावे लोचे clear तो एनी length मरसे pi r full जे ring गती एनू सु अतु लेंथ next last equation मा 2 pi r clear clear तो semi circular means 2 pi r upon 2 is equal to pi r clear तो length थसे pi r x बार थसे r औने y बार थसे 2 r upon pi clear x बार में तमने बात करी के a b चे ये total सु चे diameter जेतलो हसे तो एनू x बार जे तमने देखाए चे a केतलो थसे radius जेतलो clear औने जे y बार बतावे लोचे ये y बार केतलो थसे तो के 2 r upon pi i नू equation चे clear के जे तमारे एक्जामपल मा याद राखवानू चे चलो फोर्थ जोई ये फोर्थ जियोमेट्रिकल शेप चे quarter circular wire a b एले गे इनो चोथा भाग नो ये पोर्शन आपे लोचे पहला आपड़े wiring फूल जोई पची semi जोई अने पची a नी पन हाफ चे तो तमने बतावे लोचे a b के जे quarter circular चे x बर बतावे लोचे अने y बर बतावे लोचे clear तो एनी length थसे pi r upon 2 फूल जे सरकल अती एनी हती 2 pi r length semi circle नी सुवतू pi r अने हजी पन एन अती पन चोथो भाग चे माटे pi r upon 2 length थसे clear x बार नू एक्वेशन थसे 2 r upon pi अने y बार नू एक्वेशन पन थसे 2 r upon pi clear तो x बार अने y बार थसे 2 r upon pi अने एनी length के थसे pi r upon 2 clear तो चलो हवे जे आपणे चार जियोमेट्रिकल शेप जो या one dimensional figure माँ first आपणे सुझू जो यू length then circular wiring then semi circular अने quarter circular तो आच चार जे एक्वेशन छे एनो यूज आपणे एक्वेशन माँ थाई छे तो हवे आपणे one dimensional figures ना example solve करिये two dimensional अने three dimensional ना पण आपणे equation प्रमाणे example solve करिया इमा आपणे सु याद रागता था x सक्सिस अने y अक्सिस के जे reference अक्सिस आपणे एक्वेशन ने solve करवाना चे clear तो first आपणे one dimensional figure ना example जो सु first find centroid of wire a, b, c, d शानीन figure figure मा wire बतावे लो चे a, b, b, c and c, d 20 cm नी जे length छे a wire छे a, b 15 cm नी जे length छे a wire छे b, c and 10 m नी जे length आपए ली छे 10 cm नी a छे c, d clear तो आई आपणे wire a, b, c, d आपे लो चे wire is a one dimensional matter therefore length of wire is to be calculated ओके आज ये wire जे चेही कही हुँचे one dimensional छे माटे एनी आपणे length ने consider करवानी छे ओके तो अहिया a, b, b, c आने c, d 33 wire आपएला छे आने 33 wire नी आहिया length आपएली छे हवे आपणी पासे straight line नूँ ये length नूँ पन equation छे x बार नूँ पन equation छे आने y बार नूँ पन equation छे clear, चो तमने फरीती एक वार आपणे refer करी लए length छे एनी L x बार नूँ equation छे L by 2 clear, तो आहिया आपणने example जे आपेलो छे एक्जांपल मा straight line जा पेली छे माटे जे first equation आपणे जो यूँ ए first equation नहीं आप वोलो थासे clear, तो first आपणे part number 1 AB line ने आपसू, part number 2 BC line ने आपसू, औने part number 3 CD line ने आपसू clear, औने reference success नहीं बतावेली छे reference success वर्टिकल छे औने reference success होरिजन्टल छे clear, जहारे आपणे x-bar count करिये छी एला के x1, x2 औने x3 जारे आपने count कर सू, त्यारे आपणे vertical reference success ने reference मा राक सू, clear, औने जहारे आपणे y1, y2 औने y3 मेजर कर सू, त्यारे आपणे horizontal reference success ने reference तरीके राक सू, clear तो चलो यह जोई आपणे part 1 AB, ओके तो part 1 AB नू फस्स आपणे सू फाइन कर सू, L1 x1 औन y1 तो चलो L1 जोई आपणे चलो part AB तो एनी L केटले छे length 20 cm, clear 20 cm नी length छे हवे, जहारे आपणे x1 काउंट करिये छिए, त्यारे x1 नू equation आपणे पासे छे, सू छे L by 2, मैं तमने उमना वाद करिये प्रमाणे, clear, तो total length केटले आपणे छे AB नी 20 cm, so L by 2 is equal to 10 cm, clear so L1 is equal to 20 cm के जहे नी length छे x1 थसे L by 2 20 by 2 is equal to 10 cm, clear अने y1 जह आपणे वाइर AB आपेलो छे, एनी कोई height आपेली नथी, clear आपणे जहरे y मेजर करिये छिए त्यारे आपणे सू करिये छे, एनू vertical distance ने count करिये छे, पण अहिया line AB नू कोई ज vertical distance आपेलो नथी ok, माटे y1 केटलो थसे 0 थसे, clear student चलो, part number 2, BC चलो, part number 2, BC नो L2, X2 और Y2 जोई है part number 2 नी length आपेली छे, यह आपने 15 cm, ok माटे L2 केटलो थसे 15 cm चलो, हवे X2 X2 माँ, जे BC जे छे एनी, vertical length आपेली छे पन, horizontal length आपेली नथी part number 1, जे AB छे एनी, horizontal length आपेली छे vertical माँ, आपेली नथी जे, part number BC छे एनी, vertical length आपेली छे horizontal माँ, आपेली नथी clear, आपनी पासे first आपने, आगर ना पन 2D और 3D ना एक्जाम्पल माँ, जोई गया के, आपने एक rule ने follow करवानों छे, कयो तो, के, reference axis जे vertical छे, इ vertical reference success थी, second number ना part सुधी आपने पहुचवानों छे औके, आपने पची आपने एक्वेशन ने follow करवानों छे, के L by 2 तो, first second number नो part कायों छे, BC छे first number नो part टो reference success ने touches थेलों छे, माटे आपने सिद्धा equation ने follow करी दीता, clear पन, part number जे BC आपे लो छे, ए vertical reference success चे छे, एना थी केटलो दूर छे 20 cm जेटलो horizontal मा दूर छे तो, जारे x1 आपने count करिये छे तारे 20 cm जेटलो distance प्लस करवा पर से, और पची आपने equation फोलो थासे L by 2 पन, एनी जे vertical length छे 15 cm पन, horizontal length BC नी आपे ली ना थी, माटे horizontal length थासे 0, 20 प्लस 0 is equal to 20 ओके, तो L2 नी length छे 15 cm x2 थासे 20 cm अने y2 y2 नूँ equation सुछ आपड़ी पासे L by 2 clear, माटे 15 cm upon 2 is equal to 7.5 cm clear student, फरी थी एक वार repeat करूँ छू के, जे वन्न बर्नो पार्ट AB छे 20 cm ने length वारो पार्ट ए, vertical reference axis ने touch थैलो पार्ट छे clear, माटे आपड़े सिद्धाज equation ने follow करिया first equation छे L एतो length आपड़े नहीं लखे लिदी छे 20 cm clear, first आपड़े x1 नूसु छे equation L by 2 तो एनी length केटली आपड़ी छे 20 cm पर ए, horizontal माँ length आपड़ी छे 20 cm माटे L by 2 थसे 10 cm पर जे AB पोर्षन छे एनी vertical माँ कोई length आपड़ी न थी माटे केटलू थसे 0 अन्ने जे L by 2 equation छे ए, आपड़े सिद्धू केम apply करियू जो ए, दूर होत तो पिला केटलो दूर छे एटलो डिस्टेंसे माँ सु करू पड़े प्लस करू पड़े clear? तो फर्स जे AB जे पाड़ छे एना आपड़े बद्धाज equation जे छे एने सिद्धा apply करी दिता छे because के ए, जे, लाइन छे इ, वर्टिकल रेफरेंस सक्सिस ने टच थायली छे पड़े आपड़े फिगर माँ जोई है के पाड़ नमबर 2 जे BC जे छे ए, वर्टिकल रेफरेंस सक्सिस थी दूर छे कितली दूर छे? तो के horizontal माँ 20 cm जे तली दूर छे तो जे आरे आपड़े x2 काउंट करशू त्यारे ए डिस्तन्स से पहला एमा प्लस करशू अने पच्छी एनू जो horizontal माँ length हसे तो आपणी सुत्र अपलाई करशू l by 2 तो फर्स्ट आपणी 20 cm नो प्लस करी length पाण BC ने horizontal माँ कोई length न थी एटले 0 तो 20 प्लस 0 is equal to 20 अने BC लाइन नू जारे y1 काउंट करिये छे त्यारे ए जे horizontal reference अक्सिस छे एने touch थेलो पाट छे जो BC जे लाइन छे इवर्टिकल छे छे एना थी दूर छे 20 cm पन जे horizontal reference अक्सिस छे एने touch थेलो पाट छे BC क्लियर एटले सिद्धू आपणे सुत्र एपलाई कर्शू L by 2 माते 15 by 2 is equal to 7.5 cm क्लियर L2 is equal to 15 cm X2 is equal to 20 cm and Y2 is equal to 7.5 cm क्लियर चलो अब पाट नंबर 3 CD पाट नंबर 3 CD नी length length केट ली छे 10 cm क्लियर चलो अब 10 cm नी length छे पाट नंबर 3 हवे आपड़े first find करसू X3 क्लियर तो X3 वक्ते आपड़े vertical reference success ने follow करवानी छे तो vertical reference success थी पाट नंबर जे 3 छे एक एटलो दूर छे जेटलो पाट नंबर 2 ने दूर छे एटलो ज पाट नंबर 3 ने दूर छे क्लियर तो 20 cm जेटलो डिस्टेंस आपड़े शू करू पर से एमा प्लस करू पर से पछी आपड़े third number ना पाट नू सुत्र एपलाई करवानू छे क्लियर तो first आपड़े शू करसू 20 प्लस अने CD जे छे एनो horizontal मा लेंथ आपड़े पासे छे कितली छे 10 cm तो L by 2 केटलो थासे 10 upon 2 is equal to 5 so 20 plus 5 is equal to 25 cm क्लियर L3 एटले केनी पोता नी लेंथ केटली छे 10 cm छे अने X3 आपड़े के विरे ते काउंट करू 20 cm नी जे दूर जे पाट जे छे third number नो portion vertical reference अक्सिस थी first पेला एटलो distance आपड़े plus केरू 20 plus and then horizontal मां लेंथ केटली छे CD नी 10 cm मांटे सुत्रसू एपलाई थासे L by 2 so 20 plus 5 is equal to 25 ok and जे CD जे छे एनी vertical height छे नथी ok जो BC जे पाट छे BC पाट नी जे vertical height छे AB पाट नी पन vertical height नथी and CD पाट नी पन vertical height नथी clear तो फर्स्ट आपड़े एपाट सुधी पहुंचू तो पड़ से कई axis थी? horizontal axis थी तो horizontal axis थी थार्ड नंबर नो पाट छे CD एक एटलो दूर छे vertical height मां 15 cm तो आपड़े फर्स्ट 15 cm डिस्टंस ने शू करसू प्लस करसू तो 15 cm प्लस यह वर्टिकल कोई height छे नहीं so 0 तो यहनू आंसर शू आउसे 15 ने जाउसे तो पाट नंबर 3 CD नो L3 is equal to 10 cm X3 is equal to 25 cm and Y3 is equal to 15 cm clear हवे आपड़े त्रणे त्रण जे पाट छे एनू L1, X1, Y1 L2, X2, Y2 and L3, X3, Y3 आपड़े फाइंड करी ली दा clear हवे आपड़े सू फाइंड करवानू छे X बार अने Y बार फाइंड करवानू छे तो चलो आएक्वेशन नी value एक्वेशन मा पुट अप करिए X बार is equal to L1, X1 plus L2, X2 plus L3, X3 upon L1 plus L2, plus L3 ओके स्टुड़ेंड जो 3-dimensional जे फीगर जे छे एमा आपड़े सू वायत करता था volume नी वायत करता था तो सू equation बन्तू तू X बार नू V1, X1, V2, X2 V3, X3 एउ equation बन्तू तू 2-dimensional figures नी जारे आपड़े वायत करता था त्यारे एमा सू find करता था area तो A1, X1 A2, X2, A3, X3 नी वायत करता था और आजे 1-dimensional figure चे एमा आपड़े सू find करिये चे length तो एमा सू आउसे X बार नू equation L1, X1 प्लस L2, X2 प्लस L3, X3 अपन L1, प्लस L2, प्लस L3 उके चलो आपड़े जे find करिये जे value चे ये put up करिया मा 20 इंटू 10 प्लस 15 इंटू 20 प्लस L3 10, X3 25, 10 इंटू 25 अपन 20 प्लस 15 प्लस 10 इस इक्वल तू 750 अपन 45 X बार इस इक्वल तू 16.67 cm क्लियर तो X बार नू आंसर ये मढ़े चे आपनने 16.67 cm जे मां आपड़े L1, L2, L3 आनने X1, X2, X3 नी value प्लाप करिये X बार ना equation मा ओके तो X बार आपड़े find करी लिए दो हवे आपड़े सू find कर सू Y बार ने find कर सू ओके तो चलो Y बार ना equation जो ये Y बार इस एकल टो L1 Y1 ब्लस L2 Y2 ब्लस L3 Y3 ब्लस L3 Y3 ब्लस ब्लसらい कर दो चलो infect कर सू झाए, लिए, ये जो robićade